नमस्कार दोस्तों, मैं कोमल मिश्रा Examnagar प्लेटफॉर्म पे एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इतिहास की प्रमुख घटनाएँ व उनकी तिथि सहित कुछ प्रश्नोत्तर लेकर आई हूँ मैं। आज के इस वीडियो में हम इतिहास के उन प्रमुख घटनाओं के बारे में जानेंगे और उनकी तिथि के बारे में जानेंगे। जितने भी हमारे इतिहास के युद्ध रहे हैं, जितने भी इतिहास की हमारे प्रमुख घटनाएँ रही हैं, जैसे जितने भी हमारे आंदोलन रहे हैं, उन सभी के नामों को जानेंगे और वो कौन से सन में स्थापित हुए थे, कौन से सन में लागू हुए थे, किस सन में वो ये सारे युद्ध लड़े गए थे, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो आइए जानते हैं इतिहास की प्रमुख घटनाएँ व उनकी तिथि सहित। तो इसके बाद है हमारा, जैसा कि हमारा मेन टॉपिक है आज का, इतिहास की प्रमुख घटनाएँ एवं उनके घटित वर्ष। तो आइए जानते हैं कि कौन-कौन सी जो प्रमुख घटनाएँ हैं हमारे इतिहास की, वे कौन-कौन से वर्ष में घटित हुए हैं। तो आइए देखते हैं। जैसा कि पहला है हमारा, भारत में आर्यों का आगमन, यह 1500 ईसा पूर्व में हुआ था। आर्य भारत में 1500 ईसा पूर्व में आए थे। इसके बाद है हमारा महावीर का जन्म कब हुआ था? तो यह 540 ईसा पूर्व महावीर जी का जन्म हुआ था। इसके बाद है महावीर का निर्वाण। महावीर का निर्वाण कब हुआ था? 468 ईसा पूर्व हुआ था। इसके बाद है गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो यह पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। इसके बाद है गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण कब हुआ था? यह चार सौ तिरासी ईसा पूर्व हुआ था गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण। इसके बाद है मोस्ट क्वेश्चन है हमारा, सिकंदर का भारत पर आक्रमण कब हुआ था? तो ये सारे जितने क्वेश्चन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे ध्यान से देखते रहिएगा। ये सारे क्वेश्चन हर एग्जाम में आते हैं। तो सिकंदर का भारत पर आक्रमण कब हुआ था? तो यह 326 से 325 ईसा पूर्व सिकंदर का भारत पर आक्रमण हुआ था। इसके बाद है अशोक द्वारा कलिंग पर विजय कब हुई थी? तो यह दो सौ इकसठ ईसा पूर्व हुआ था। अशोक द्वारा कलिंग पर विजय, अशोक ने कलिंग पर विजय दो सौ इकसठ ईसा पूर्व की थी। इसके बाद है विक्रम संवत का आरंभ कब हुआ था? यह अट्ठावन ईसा पूर्व में हुआ था विक्रम संवत का आरंभ, इसे विक्रमादित्य ने किया था। इसके बाद है हमारा शक संवत का आरंभ, यह अठहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था। इसके बाद है हिजरी संवत का आरंभ, यह 622 ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है फहान का सॉरी फहान की भारत यात्रा, यह 405 से 11 ईस्वी में हुई थी, ईसा पूर्व में हुई थी। उसके बाद है हर्षवर्धन का शासन, यह छह सौ से छह सौ छह से लेके छह सौ सैंतालीस ईस्वी तक रहा हर्षवर्धन का शासन। इसके बाद है ह्वेनसांग की भारत यात्रा, यह 630 ईस्वी पूर्व हुई थी। इसके बाद है सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण, यह 1025 ईस्वी में हुई थी।
इसके बाद है तराइन का प्रथम युद्ध, यह ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था, तराइन का प्रथम युद्ध। और इसके बाद है तराइन का द्वितीय युद्ध, यह ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था दोस्तों। इसके बाद है गुलाम वंश की स्थापना कब हुई थी? तो यह बारह सौ छः ईस्वी में हुआ था, गुलाम वंश की स्थापना बारह सौ छः ईस्वी में हुई थी। इसके बाद है वास्को डी गामा भारत आगमन, वास्को डी गामा भारत कब आया था? तो वास्को डी गामा चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में भारत आया था। इसके बाद है पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। और पानीपत का द्वितीय युद्ध पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था दोस्तों। पानीपत का तृतीय युद्ध सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हुआ था। तो यहाँ पर तीनों सेंटर में प्रथम, द्वितीय, तृतीय तीनों बता रही हूँ मैं। पानीपत का प्रथम युद्ध जैसा कि हम सभी को याद है, लेकिन एक बार फिर से देख लेते हैं। पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ था और सत्रह सौ इकसठ में पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था। इसके बाद है अकबर का राज्यारोहण कब हुआ था? तो पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में अकबर का राज्यारोहण हुआ था। इसके बाद है हल्दी घाटी युद्ध सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है दीन ए इलाही धर्म की स्थापना यह पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में दीन ए इलाही धर्म की स्थापना अकबर ने पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में किया था। इसके बाद है दोस्तों प्लासी का युद्ध, यह सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था प्लासी का युद्ध। यह है बक्सर का युद्ध, जो कि हमारे इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है बक्सर का युद्ध। यह सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है बंगाल में स्थायी बंगाल में स्थायी बंदोबस्त, यह सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है बंगाल में प्रथम विभाजन, यह उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में हुआ था बंगाल का प्रथम विभाजन। इसके बाद है मुस्लिम लीग की स्थापना, यह उन्नीस सौ छः ईस्वी में हुई थी दोस्तों। इसके बाद है मार्ले मिंटो सुधार, यह उन्नीस सौ नौ ईस्वी में हुआ था मार्ले मिंटो मिंटो सुधार। इसके बाद है प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? तो यह उन्नीस सौ चौदह से अठारह ईस्वी तक हुआ था। उन्नीस सौ चौदह से लेकर उन्नीस सौ अठारह ईस्वी तक प्रथम युद्ध चला था। इसके बाद है दोस्तों द्वितीय विश्व युद्ध, यह उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी तक चला था द्वितीय विश्व युद्ध। इसके बाद है दोस्तों असहयोग आंदोलन, यह उन्नीस सौ बीस से लेकर उन्नीस सौ बाईस ईस्वी तक चला था। इसके बाद है साइमन कमीशन का आगमन, साइमन कमीशन का आगमन उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में हुआ था दोस्तों। इसके बाद है दांडी मार्च नमक सत्याग्रह, यह उन्नीस सौ तीस ईस्वी में, यह उन्नीस सौ तीस ईस्वी में दांडी मार्च नमक सत्याग्रह आरंभ हुआ था। इसके बाद है गांधी इरविन समझौता दोस्तों, यह उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है कैबिनेट मिशन का आगमन, यह उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में कैबिनेट मिशन का आगमन हुआ था, कैबिनेट मिशन की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में। इसके बाद है दोस्तों महात्मा गांधी की हत्या, महात्मा गांधी की हत्या उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में हुई थी महात्मा गांधी की हत्या। इसके बाद है चीन का भारत पर आक्रमण, चीन का भारत पर आक्रमण उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में हुआ था। इसके बाद दोस्तों भारत पाक युद्ध, भारत पाक युद्ध कब हुआ था? तो यह उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है ताशकंद समझौता, यह उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है दोस्तों हमारा तालीकोट का युद्ध, तालीकोटा का युद्ध पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। तालीकोटा का युद्ध दोस्तों पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध, यह सत्रह सौ छिहत्तर से लेकर सत्रह सौ छिहत्तर से लेकर यहाँ पे दोस्तों सेवेंटी नाइन रहेगा, यहाँ पे सत्रह सौ छिहत्तर से लेकर सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी तक चला था प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध। इसके बाद है हमारा द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, यह सत्रह सौ अस्सी से लेके सत्रह सौ चौरासी ईस्वी तक चला था। इसके बाद है तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, यह सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बानवे ईस्वी तक चला था। इसके बाद है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, यह सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था। तो दोस्तों आप देख रहे हैं प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ जितने भी आंग्ल मैसूर युद्ध हैं ये सारे क्रमानुसार यहाँ पर बताए जा रहे हैं। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ छिहत्तर से लेकर सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी तक चला था। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी से लेकर सत्रह सौ चौरासी ईस्वी तक चला था। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ नब्बे से लेकर सत्रह सौ बानवे ईस्वी तक चला था और चतुर्थ चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है दोस्तों हमारा कारगिल युद्ध, यह उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में कारगिल युद्ध हुआ था। इसके बाद है प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था दोस्तों? तो यह उन्नीस सौ तीस ईस्वी में हुआ था। प्रथम गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ तीस ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन दोस्तों यह उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था और तृतीय गोलमेज सम्मेलन यह उन्नीस सौ बत्तीस में हुआ था। तो प्रथम गोलमेज सम्मेलन जो है वह उन्नीस सौ तीस में, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन जो है वह उन्नीस सौ इकतीस में और तृतीय गोलमेज सम्मेलन जो है दोस्तों वह उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है हमारा क्रिप्स मिशन का आगमन दोस्तों यह उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में हुआ था। क्रिप्स मिशन का आगमन उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में हुआ था। इसके बाद दोस्तों चीनी क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? तो यह उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में हुआ था। चीनी क्रांति की शुरुआत उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में हुई थी। इसके बाद है फ्रांसीसी क्रांति की शुरुआत कब हुई थी दोस्तों? तो यह सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुआ था। सेवनटीन एट्टी नाइन ईस्वी में फ्रांसीसी क्रांति हुई थी। इसके बाद है रूसी क्रांति। रूसी क्रांति कब हुई थी? तो यह उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में हुई थी रूसी क्रांति। दोस्तों आप देख रहे हैं यह जितने भी हमारे इतिहास के महत्वपूर्ण घटनाएं हैं और यह कौन-कौन से सन में वो घटित हुए हैं, ये सारे आज हमने इस वीडियो के माध्यम से एक बार फिर से बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ा और बहुत ही आसानी से हमें याद भी हो जाएगा। इसमें से कुछ ऐसे जो हैं जो हमें बहुत ही अच्छे से याद हैं और हमारे सारे एग्जाम में भी वो अक्सर आते हैं। तो एक बार हम फिर से इन सभी जो भी हमारे इतिहास के प्रमुख घटनाएं हैं और उनके घटित वर्षों को एक बार फिर से देख लेते हैं। दोस्तों भारत में आर्यों का आगमन पंद्रह सौ ईसा पूर्व में हुआ था। महावीर जी का जन्म पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व में हुआ था।
महावीर का निर्वाण चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में हुआ था। गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। गौतम बुद्ध का महापरिवार्ण चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। सिकंदर का भारत पर आक्रमण तीन सौ छब्बीस, तीन सौ पच्चीस ईस्वी पूर्व में हुआ था। इसके बाद है अशोक द्वारा कलिंग पर विजय, यह दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व हुआ था। इसके बाद है विक्रम संवत का आरंभ अट्ठावन ईसा पूर्व हुआ था और शक संवत का आरंभ अठहत्तर ईसा पूर्व हुआ था। इसके बाद दोस्तों हिजरी संवत का आरंभ छह सौ बाईस ईसा पूर्व में हुआ था। फहान की भारत यात्रा चार सौ पाँच ईसा से चार सौ ग्यारह ईस्वी में हुआ था। चार सौ पाँच से ग्यारह ईस्वी में हुआ था फहान की भारत यात्रा। हर्षवर्धन का शासन दोस्तों छह सौ छह से लेके छह सौ सैंतालीस ईस्वी तक रहा। हिनसांग की भारत यात्रा छह सौ तीस ईस्वी में हुई थी। सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में हुआ था। इसके बाद दोस्तों तराइन का प्रथम युद्ध यह ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था और तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। इसके बाद दोस्तों गुलाम वंश की स्थापना बारह सौ छः ईस्वी में हुई थी। वास्को डी गामा भारत आया था चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा भारत आया था। इसके बाद है पानीपत का प्रथम युद्ध यह पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ था। पानीपत का द्वितीय युद्ध दोस्तों यह पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। पानीपत का तृतीय युद्ध यह सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हुआ था। इसके बाद दोस्तों अकबर का राज्यारोहण कब हुआ था? तो पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में अकबर का राज्यारोहण हुआ था। हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो दोस्तों पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। इसके बाद है दीन ए इलाही धर्म की स्थापना किसने की थी? सॉरी, दीन ए इलाही धर्म की स्थापना कब हुई थी? तो यह अकबर ने पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में दीन ए इलाही धर्म की स्थापना की थी। इसके बाद है प्लासी का युद्ध। प्लासी का युद्ध दोस्तों सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है बक्सर का युद्ध जो कि सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था। अगला है हमारा बंगाल में स्थायी बंदोबस्त, यह सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में किया गया था बंगाल में स्थायी बंदोबस्त। इसके बाद है बंगाल में प्रथम विभाजन, बंगाल का प्रथम विभाजन जो है दोस्तों वह उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है मुस्लिम लीग की स्थापना दोस्तों यह उन्नीस सौ छह ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है मार्ले मिंटो सुधार, यह उन्नीस सौ नौ ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? तो यह उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह ईस्वी तक चला था। द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी तक चला था। इसके बाद है असहयोग आंदोलन, यह उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ बाईस ईस्वी तक रहा। इसके बाद है साइमन कमीशन का आगमन, यह उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में साइमन कमीशन का आगमन हुआ था उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में। इसके बाद है दांडी मार्च नमक सत्याग्रह दोस्तों यह उन्नीस सौ तीस ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है गांधी इरविन समझौता, यह उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में हुआ था। कैबिनेट मिशन की स्थापना दोस्तों यह उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में हुई थी। महात्मा गांधी की हत्या उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में हुई थी। चीन का भारत पर आक्रमण दोस्तों यह उन्नीस सौ सॉरी उन्नीस सौ बासठ, नाइनटीन सिक्सटी टू में हुआ था चीन पर, चीन का भारत पर आक्रमण 1962 में हुआ था। इसके बाद है भारत पाक युद्ध, यह उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है ताशकंद समझौता, दोस्तों यह उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में हुआ था ताशकंद समझौता। इसके बाद है तालीकोटा का युद्ध, यह पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था तालीकोटा का युद्ध। इसके बाद है प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध, यह सत्रह सौ छिहत्तर से सत्रह सौ नवासी ईस्वी तक हुआ था। इसके बाद है द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, यह सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी ईस्वी तक हुआ था। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, यह सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बानवे ईस्वी तक हुआ था। इसके बाद है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, यह सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था। तो दोस्तों आप देख रहे हैं जितने भी हमारे ये प्र, जो भी हमारे ये हैं इतिहास के प्रमुख घटनाएं और उनके वह कौन-कौन से सन में घटित हुए थे, ये सारे बहुत ही इम्पोर्टेंट है और यह सारे क्वेश्चन हमें हर एक एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। वो चाहे आप किसी भी चीज़ का एग्ज़ाम दे रहे हो, सारे एग्ज़ाम में ऐसे क्वेश्चन आते हैं। तो आप लोग इसे बिल्कुल भी ध्यान से और एक दो बार अगर आप इसको देख लेते हैं तो ये आपको याद हो जाएगा और जल्दी भूलेगा भी नहीं। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा लें ताकि जब भी हम ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो लाएँ तो वह सबसे पहले आप तक पहुँचे, आप सभी उसका लाभ लें। वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करें ताकि वे लोग भी इसको, इसका लाभ ले सकें। वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। आते हैं अपना टॉपिक पे। हमारा अगला है कारगिल युद्ध, जो कि उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था। कारगिल युद्ध उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था। इसके बाद दोस्तों प्रथम गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ तीस ईस्वी में प्रथम गोलमेज सम्मेलन हुआ था। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में हुआ था और तृतीय गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ था। इसके बाद है क्रिप्स मिशन का आगमन दोस्तों, यह उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में हुआ था। क्रिप्स मिशन का आगमन उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। चीनी क्रांति उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में, फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी में और रूसी क्रांति उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में हुआ था। तो दोस्तों आप देख रहे हैं बड़े ही कम समय में बहुत ही आसानी के साथ आज हमने इतिहास के जो प्रमुख घटनाएं हैं और वे कौन-कौन से सन में घटित हुए हैं वे सभी इस वीडियो के माध्यम से आज हमने एक बार फिर से बहुत ही आसानी से पढ़ा और हमें बहुत ही आसानी से यह सारे याद भी हो जाएंगे। और अगर हम इसे एक बार दो बार ध्यान से पढ़ लेते हैं तो ये बिल्कुल आसानी से हमें याद हो जाएंगे, जल्दी भूलेगा भी नहीं। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा लें ताकि जब भी हम ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो लाएं तो वो सबसे पहले आप तक पहुंचे, आप सभी उसका लाभ लें। कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।